अयोध्या के राम मंदिर का भूमि पूजन देश के प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा 5 अगस्त को किया जा रहा है, जिसको लेकर संत समाज में हर्ष का माहौल देखा जा रहा है। अयोध्या राम मंदिर की प्रतीक्षा संत समाज बहुत लंबे समय से करता आ रहा है। जबलपुर में भी संत समाज भूमि पूजन के कार्यक्रम पहुँचने के लिए जबलपुर से अयोध्या के लिए निकल चुके हैं। 5 अगस्त को अयोध्या में राम मंदिर का भूमि पूजन होने से संत समाज में हर्ष का माहौल देखा जा रहा है। स्वामी श्यामदास जी महाराज ने बताया कि संतों की उपस्थिति में भव्य राम मंदिर का भूमि पूजन का कार्यक्रम किया जाएगा।
भारतवर्ष के इतिहास में एक स्वर्णिम दिवस होगा इस वर्ष का ये पाँच अगस्त, जब देश के माननीय प्रधानमंत्री जी आ, संतों की पावन उपस्थिति में भव्य दिव्य राम मंदिर निर्माण के लिए <clears throat> भूमि पूजन करेंगे। <clears throat> और इसी के साथ भगव ऐसा भगवान राम का दिव्य और भव्य मंदिर बनेगा जो दुनिया में अनुपम होगा और भारतीय संस्कृति की ध्वजा उच्च होगी। ये जितना शिखर भगवान राम के मंदिर का ऊँचा होगा, ये प्रतीक है कि ये पूरे भारतीय संस्कृति, हिंदू धर्म की ध्वजा आकाश को चूमने वाली बनेगी। धन्यवाद।
वर्षों पुरानी जो हमारी हिंदू समाज की, हिंदू संगठन की एक आस्था का केंद्र की जो जिस पर मुस्लिम समुदाय ने बाबरी मस्जिद के माध्यम से कब्जा किया था, उसको आज पूर्णता की और जो हजारों करोड़ों अरबों हिंदुओं की इच्छा थी तो हमारे भगवान का मंदिर पुनः वहीं उसी स्थान पर बने जहाँ पर उनका जन्म हुआ था। आज बहुत ही सौभाग्यशाली दिन है, पाँच तारीख को जो होगा, जब प्रधानमंत्री मोदी जी व सभी संत उसकी उपस्थिति में उसका भूमि पूजन होगा और मंदिर का नवनिर्माण प्रारंभ होगा। हम माँ नर्मदा के चरणों में यही प्रार्थना करते हैं काम और भी अच्छा बने, मंदिर का निर्माण भव्य हो, अच्छा हो और जो हिंदुओं की आस्था का केंद्र है वो सबसे अच्छा मंदिर पूरे विश्व में जाना जाए। पूरी मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की
जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम।
जय जय श्री राम, हाँ, ये अवसर ये ये और भी सौभाग्यशाली बात है कि संस्कार धानी के गौरव संत, गौरव पुरुष संत जगत गुरु डॉक्टर स्वामी श्यामदास जी महाराज और महामंडलेश्वर स्वामी अखिलेश्वरानंद जी महाराज, दो संतों को इस भव्य कार्यक्रम में, चूँकि कोरोना है, सीमित संतों को बुलाया गया है, इन दो संतों को बुलाया गया है। ये हमारे लिए बहुत ही सौभाग्यशाली बात है कि हमारे दो संत भी यहाँ से रवाना हुए हैं।